AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे होंगे कि upsssc lekhpal Bharti Result PH PH के धरने पर कब होगा न्याय, upsssc ने क्या कहा, धरने का पांचवां दिन, 188 पद क्यों रिक्त। वैसे थंबनेल पर जो पिक्चर लगी है उसी को देखकर दिल भर सा आता है कि आखिर में इनके साथ न्याय क्यों नहीं। क्या विकलांग से दिव्यांग कह देने से इनको खुशी मिल जाएगी या मिल गई है? तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। 3 जनवरी से लगातार ये लेखपाल भर्ती परीक्षा 2022 के अभ्यर्थी हैं और इको गार्डन में डटे हुए हैं अपनी मांग को लेकर। तो वीडियो को अंत तक देखेंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और साथ में ही ये भी हम कहेंगे कि जो भी आपके इष्ट मित्र हों सभी के पास शेयर ज़रूर करें, जिससे इनकी बात अपने माननीय मुख्यमंत्री जी के कानों तक पहुंच सके, इनका भी भला हो जाए। यह सोचकर एक भलाई के लिए, एक परोपकार के लिए, ऐसा परोपकार शायद किसी के भाग्य में हो। इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब तक बातें पहुँचे। चलिए देखते हैं। पहले आपको बताएं कि 30 दिसंबर 2023 को लेखपाल भर्ती 8085 पदों पर रिजल्ट आता है, परिणाम जारी होता है, लेकिन उसमें से 188 पदों पर upsssc result जारी नहीं करता। उन 188 पदों को अपने पास रख लेता है रिक्त के रूप में। और आपको बताते चलें कि ये अभ्यर्थियों की जो पीड़ा है, इनके साथ अगर कहा जाए विकलांग घोटाला या दिव्यांग घोटाला तो कोई गलत नहीं होगा। करने वाला कौन है? upsssc। इसलिए कहना पड़ रहा है कि आखिर में पेट एग्जाम कराया आपने, लेखपाल भर्ती एग्जाम कराया, डीबी में ऑल कैंडिडेट के बुलाया क्यों? इसी का जवाब चाहिए।
क्या PH-OH बेकार है? आपने अपने विज्ञापन में ये देखिए, छात्र दिखा रहा है, प्रतियोगी छात्र जो भी अभ्यर्थी दिव्यांग भाई हैं कोई दिखा रहे हैं, इसको क्यों? इस पर कोई जवाब मिलना चाहिए। इनको ठंड नहीं लगती? अरे एक सामान्य जो शरीर से स्वस्थ है वो तो घर में बैठा दुबका है, इनका भी तो सुनना चाहिए। और अब तो वास्तव में कुछ चैनलों पर जो है देखने को खबर धीरे धीरे मिलना चालू हुई है, लेकिन मैं सभी से आग्रह करूंगा कि इन अपने भाई बहनों के लिए जो इतनी ठंड में परेशान हैं, दुख से पीड़ित हैं, इनकी मदद के लिए आवाज़ उठानी चाहिए, सबको उठाना चाहिए, जिससे कि माननीय मुख्यमंत्री जी के पास तक उनके कानों में एक बात पहुंच जाए, गूंज पहुंचे। ये देखिए, पोस्टर लिए अभ्यर्थी क्या कह रहा है कि OHPH के साथ जो है UPSSSC ने धोखा दिया है। ये धोखा इन लोगों से बर्दाश्त से बाहर है, इसीलिए इन्होंने अपने घर को त्याग दिया है। और चाहे कर्ज मांगकर, चाहे भूखों रहकर, जान की बिना परवाह किए लखनऊ के इको गार्डन पार्क में जमा है, डटे हैं कि हमें हमारे हक का फैसला सुनाया जाए। ये पिक्चर आप देख रहे हैं, इसमें दिव्यांग भाई हैं गोरखपुर से, जहां के अपने मुख्यमंत्री जी। इनका रो रो कर बुरा हाल है, बिलख रहे हैं, सभी बिलख रहे हैं, सभी की आवाज है कि इनको न्याय चाहिए। और इनमें कटारिया जी जो हैं, कटारिया जी जो हैं, उनका बड़ा सहयोग है और दिव्यांग भाई बहनों के साथ वो लड़ाई लड़ रहे हैं।
इन्हें भी ठंड लगती है, तो इसीलिए ये देखिए सब पोस्टर बैनर लिए, कोई बैसाखी के सहारे, कोई कैसे कोई कैसे। तरस तो आनी चाहिए। ये देखिए यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती, दिव्यांग आरक्षण बचाओ, दिव्यांग लेखपाल अधिकार दिलाओ। कहने का मतलब, चलिए जहां जातिगत मुद्दे हो वहां की बात छोड़ दीजिए, यहां कोई जाति नहीं है, ये तो ईश्वर की बनाई कैटेगरी है। इस पर किसी को धोखा नहीं देना चाहिए। जिनको ईश्वर ने शुरू में ही दंड दे दिया है, उनके साथ मानव क्यों इतना बड़ा छल कर रहा है। इनकी भीड़ को देखिए, दो ढाई सौ की संख्या से ज्यादा इनकी संख्या है। यूपी के लगभग सभी जनपदों से, कोई गोरखपुर, कोई आजमगढ़, कोई बलिया, सब जो है इकट्ठा हो रहे हैं। किस परिस्थिति में कोई कर्ज लेकर आ रहा है, कैसे कैसे कर रहे हैं। इनकी बात न्यूज़पेपरों में भी अच्छी तरह चलनी चाहिए, जिससे कि केवल अपने महामहिम मुख्यमंत्री जी के पास तक ये बात पहुंच सके और न्याय मिल सके। इन्हीं अभ्यर्थियों का कहना है कि राजस्थान जैसे मध्य प्रदेश, अन्य ऐसे राज्यों में लेखपाल भर्ती पर आखिर में ओएच वालों का होता है और उत्तर प्रदेश में उन्हें बाहर कर दिया जाता है। इसी प्रकार यूपी ट्रिपल एस सी की कई भर्तियों से ऐसा खिलवाड़ हो रहा है। सामने बीपीओ की वैकेंसी है, बीपीओ में ही ध्यान दीजिए। तो आखिर में तब पेट परीक्षा की कौन सी पेट परीक्षा दे, पेट में क्यों नहीं निर्धारित कर देते कि ये कैटेगरी वाले नहीं लिए जाएंगे पूरे यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम में? ऐसा क्यों नहीं करता? तब तो पेट में पैसा कमाना है आयोग को, तो उस समय नहीं वैकेंसी आएगी वहां कर देंगे। लेकिन इसमें तो आपने नोटिफिकेशन में दिया है, ये छात्र आपको आपके समक्ष प्रूफ रख रहे हैं आपका ही। क्यों क्यों सैंतालीस सौ लोगों को बुला लिया भाई? एक कट ऑफ। सबसे पहले तो UP triple S C score card नहीं जारी करता लेखपाल भर्ती रिजल्ट का। क्यों नहीं रिजल्ट का? इसकी तो सभी अभ्यर्थियों को मांग करनी चाहिए थी, चाहे जिस कैटेगरी का हो। कैसे पारदर्शिता हो गई, कहां गया स्कोर कार्ड? इस बात पर सभी को सहमत जतानी चाहिए। शायद अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूं तो उसके लिए मैं क्षमा का प्रार्थी हूं, लेकिन नहीं, ये धोखा जो हुआ है इनके लिए मुझे बोलना पड़ रहा है। मैं भी एक्सीडेंटल हूं, ब्रेकियल प्लेक्सस इंजरी है, ऑन बेड चलता हूं।
कष्ट होता है। ओएच के साथ ये यूपी ट्रिपल एस सी का धोखा है और कुछ नहीं। मिर्जापुर से भी छात्र आए, जैसे सतीश कुमार यादव जी मिर्जापुर के छात्र कहाँ कहाँ से आए हैं। जितेंद्र जी वहीं आगरा से, युवनाथ कटारिया जो है चंदौली के हैं, और ये इनका बड़ा इस धरने में अगुवाई कह दीजिए युवनाथ कटारिया जी की ही है, और ईश्वर इनको सफल करें। आज तो ये छात्र आहत होकर ये शब्द कह ही रहे थे कि वो हम भी भगवान की पूजा करते हैं, काश हमारी भगवान सुन लेते। ये पाँच तारीख के धरने की है, जबकि उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी आते हैं और वार्ता करते हैं इनसे, लेकिन इसका हल अभी कहीं देखने को मिला नहीं, क्या बात किए कि नहीं किए। लेकिन बात और आश्वासन से काम नहीं बनेगा। आपको ये भी हम बता दें कि यही छात्र यूपी ट्रिपल एस सी जाते हैं तो यूपी ट्रिपल एस सी अपनी गलती मानता है, आयोग अपनी गलती मानता है, कहता है कि जाइए 188 पद आपके लिए जो है अगली भर्ती में आपको मौका दे देंगे। अरे बताइए, तीन साल चार साल वापस कर देंगे आप, अगली भर्ती में मौका दे देंगे। इस भर्ती में नहीं दे पा रहे हैं, इस भर्ती में मौका देना चाहिए। इसी लेखपाल भर्ती के कारण एक अपना भाई दिव्यांग अभ्यर्थी अभिषेक आत्महत्या कर लेता है। क्यों ऐसी संवेदनाएं इनके अंदर उत्पन्न हो रही है? कारण है, जब इन ये भी अपने परिवार पर बोझ नहीं बनना चाहते, इनको इनके माता पिता कैसे पढ़ा लिखा कर इतना तक लायक कर दिए कि आज कम से कम आशा इनके अंदर आए। क्या इनके लिए कोई स्पेशल वैकेंसी निकलती है या ये मजदूरी कर सकते हैं? इनके बस का है, कहाँ जाएं? इसलिए नहीं तो इनके लिए स्पेशल वैकेंसी निकाली जाए कि उसमें केवल पीएच ही होंगे। पीएच के लिए अलग से वैकेंसी निकालिए, कोई भी भर्ती निकालिए, तब तो समझ में आए। ऐसा क्यों हो रहा है आखिर में, कहाँ जाएं ये? जब हरीश कुमार जी तीन तारीख को वहीं मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए जनता दरबार में जाते हैं तो वहां जो है उसी में से एक पांच सदस्यों को बुलाया जाता है, तो वहाँ उनके सहायक सचिव से या सेक्रेटरी से बात होती है और कह बोल देते हैं सचिव जी जाइए, आपकी बात हम मुख्यमंत्री जी से कह देंगे। फहीम हैं, फहीम जो है पाँच सूत्री मांगों को अपना रखने का पूरा कोशिश करते, लेकिन कोई हल निकलता नहीं है अभी तक। अशोक कुमार वहीं गोरखपुर के हैं, जिनकी आंखों से हमेशा आंसू भरे हुए हैं। यहाँ देख रहे होंगे बैठे हैं पोस्टर लिए। ये चार तारीख के धरने की आपके सामने पिक केवल रख रहे हैं कि जिससे आपका भी दिल पसीजे, आप भी इनके साथ आए। इनकी क्या कमी है, क्या गलती है, वो तो बताना चाहिए। अगर इनकी गलती है तो ठीक है, अपने परिवार में जैसे का तैसे जी लेंगे। इनकी गलती तो आयोग बता दे। अगर इनकी गलती है तो आयोग को बताना चाहिए। इन आंखों में आंसू क्यों हैं, इन आंखों में आंसू क्यों आ रहे हैं, इसके, इसके बारे में भी तो किसी को बताना चाहिए ना। संजय कुमार पटेल जो है वही प्रयागराज से, अशोक कुमार गोरखपुर के बादशाहपुर से आए हुए हैं और ये लगातार तीन तारीख से डटे हुए हैं। साजन कुमार गाजीपुर से, ऐसे ऐसे बहुत से, अब कितने का नाम हम गिनाएं, सभी भाई संघर्ष कर रहे हैं। और इस वीडियो के जरिए मैं इतना ही कहूंगा कि सभी जो भी चैनल हैं भाई, सभी को इनका साथ देना चाहिए और आवाज़ एक साथ उठाएं जिससे इनकी बात माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंच सके और हल निकले। और 188 पदों पर इनकी बहाली हो सके, इनका रिजल्ट भी सभी के साथ इनकी भी ज्वाइनिंग हो, ये आग्रह है। और उन सभी पीएच भाई बहनों से भी आग्रह है कि घर में बैठकर केवल यूट्यूब मत देखिए। यूट्यूब से आत्मबल नहीं बढ़ेगा, आपको निकलना होगा, अपने हक के लिए लड़ना होगा। बहुत कष्टप्रद है जीवन, क्योंकि अर्थ है तो जीवन है। एक कहावत भी पुराने में कही गई है कि बाबू बड़ा न भैया सबसे बड़ा रुपया। तो रुपया की कीमत है, आपकी जान की कीमत नहीं रहती। इसलिए सब इन अपने भाई बहनों का साथ जरूर दें और शायद इसका कुछ हल निकले। इनकी आंखों में जो आंसू है वो जिससे नम पड़ सके। नेक्स्ट अपडेट पुनः कोई मिलती है तो आपके समक्ष पुनः वीडियो के साथ हाजिर होंगे। और लगे रहिए, ईश्वर आपको सफल जरूर करेंगे। हिम्मत हार नहीं माननी चाहिए, हिम्मत कभी ऐसा ना हो कि टूट जाए, टूटने ना पाए। हिम्मत बनाए रखिए, हौसला, हौसला ही सब कुछ है। बड़ी बड़ी जंग को जीता जा सकता है। आप एक हाथ एक पैर के हैं, ऐसा नहीं कि आप नहीं कुछ, अरे बहुत कुछ करने वाले हैं। तो चलिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कोई भी अपडेट होगी वो आपको हम निश्चित तौर पर शाम तक देंगे। और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, जिससे सभी तक बातें पहुंच सकें, क्योंकि बातों को पहुंचना बहुत जरूरी है, आवश्यक है। ये यूपी ट्रिपल एस सी की एक, एक ही भर्ती का खिलवाड़ नहीं है। चाहे वो बीडीओ भर्ती होगी, चाहे मुख्य सेविका भर्ती होगी, चाहे जो भी भर्ती होगी। बीपीओ में आप देख लीजिए कितने पीएच लिए गए हैं, परीक्षा भी होने वाली है, तो बहुत बड़ी बात है। इसलिए इतना ही, यही वीडियो को विराम देते हैं और आपको सफलता मिले इसी बात को लेकर हम भी विचारणीय रहेंगे कि जिससे आपको जल्द से जल्द सफलता मिल सके, आपकी बात माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंच सके, मेरा ये प्रयास है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। Okay, thank you.